सबसे पहले क्या परिचय हुआ सर आपका पूरा?
अंकित सिंह चंदेल मेरा नाम हुआ। अभी भाजपा में प्रदेश प्रशिक्षण प्रभारी IT and social media Bihar Pradesh.
आप कैसे यहाँ का शुरुआत किए हैं, किस रास्ते से आए हैं?
देखिए, ये तो संघर्ष की पथ से हम लोग आए हैं और विद्यार्थी परिषद की छात्र राजनीतिक से हमने शुरुआत की। कॉलेज में कई क्रांतिकारी आंदोलन, कई रचनात्मक कार्य कार्यों की बदौलत जो है हम यहाँ तक की सफ़र किए हैं। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के बालकाल से स्वयंसेवक भी हैं, आरएसएस के बालकाल से स्वयंसेवक भी हैं और कॉलेजों में विभिन्न प्रकार की आंदोलन जिसका एक इतिहास बना हुआ है। और आज कोशी कॉलेज में जो छात्रों की जो स्थिति थी, जो छात्रों को नहीं सुना जाता था, ऐसे हमने कई आंदोलन किया, इसमें छात्रों की जीत भी हुई। और यूनिवर्सिटी में हमने कई आंदोलन करके कई रूप से हमने पीजी की कॉलेज में पढ़ाई के लिए लड़ाई लड़ा, आज पीजी की पढ़ाई भी चालू है। ऐसे कई आंदोलन रचनात्मक कार्यों की बदौलत जो है भाजपा मैंने भाजपा पार्टी में जो है युवा मोर्चा के जिलाध्यक्ष पद पर भी रहा। भाजपा युवा मोर्चा में प्रदेश में आईटी सोशल मीडिया की जिम्मेदारी भी मैंने लिया, संभाला तीन साल। और आज पार्टी ने माननीय सम्राट चौधरी जी के जी ने भरोसा जताते हुए हमें भाजपा में प्रदेश प्रशिक्षण की प्रभारी की जिम्मेदारी भी दी। आईटीएन सोशल मीडिया में प्रदेश प्रशिक्षण प्रभारी की जिम्मेदारी मिली है हमको और संघर्ष के पथ पर मैं आगे चल रहा हूँ। आगे की अब ईश्वर जाने।
जब इस चीज़ में आप कदम रखे तो उससे सबसे पहला उद्देश्य आपका क्या था?
देखिए, समाज में एक नई सोच उत्पन्न, एक सामाजिक क्रांति की बदलाव को लेकर हमने इस राजनीतिक करियर में को अपनाया है। और हमारी शिक्षा भी संयोगवश पॉलिटिकल साइंस से हम पीजी भी किए हुए हैं। और लोगों के बीच में एक समाज में एक अच्छी माहौल हो, एक अच्छा जो है हमारे समाज कैसे विकसित समाज के रूप में उभरे और हमारे क्षेत्र में जो है लोगों को कोई चीज़ की परेशानियां ना हो, ऐसी कई प्रमुख मुद्दा हैं जो हमें चुभते रहती थी। और इस स्थिति में हमने राजनीतिक क्षेत्र को अपनाया कि लोगों को हम सेवा भाव से, लोगों के बीच में हम सेवा भाव के कारण लोगों के बीच में हम जाएं, उनकी सेवा करें, उनका जो है जो उनकी समस्या है उनको दूर करें, उनकी जो आ, मतलब जो भी समस्या रहे उससे हम अवगत होकर उनका निदान करने का प्रयास करें।
जैसा कि बताया जाता है कि अंकित सिंह ये वो व्यक्ति हैं कि जो छात्रों के लिए काफ़ी आवाज़ उठाते हैं। आखिर इतना आवाज़ उठाए, क्या कुछ उपलब्धि अभी तक आपको मिला है?
उपलब्धि मिला है कि लोगों के आज हमारे कोशी कॉलेज में पीजी की पढ़ाई भी चालू हो गई है। संयोग देखिए कि हम छात्रों के बीच रहते रहते हम जो है एक हमारी समस्या डुमरी पुल में डुमरी पुल जो है ध्वस्त हो चुका था और उस, उस मुद्दे को लेकर लोगों ने बहुत लोगों ने संघर्ष किया, लेकिन आज तक नहीं हो पाया। हमने लोगों के बीच में गया, लोगों ने कहा कि ये सर देख लीजिए आज दो साल तीन साल से जो है डुमरी पुल बंद है। हमने वहीं पर तुरंत आंदोलन का शंखनाद किया और हमारा बारह दिन का आमरण अनशन भी चला। हम भूख हड़ताल पर बैठे और सरकार को उस विषय पर संज्ञान लेना पड़ा। आज हमारे बीच जो है डुमरी पुल का निर्माण भी है, लोगों के जनहित की समस्या का जो है उबारने का हमने काम भी किया।
कौन से ईस्वी में आप आए थे?
जी, हमारे राजनीतिक करियर 2008 से हम शुरू किए थे।
2008 से शुरू किया और आज देखा जाए तो वर्तमान समय में 2023 आ गया है। इतने समय में क्या कुछ आपको बदलाव देखने को मिल रहा है?
बहुत कुछ बदलाव देखने का मिल रहा है कि देख लीजिए, सबसे बड़ा बदलाव यही है कि देश को एक मौनी बाबा प्रधानमंत्री के रूप में देखने को मिलता था।
सबसे बड़ा बदलाव क्या है?
आज हमारा प्रधानमंत्री छप्पन इंच सीना के साथ पूरे विश्व में जो है डंका बजा रहा है। ग्लोबल लीडर के तौर पर हमारे प्रधानमंत्री को देखा जा रहा है। यही बदलाव है। बदलाव में देख लीजिए कि आज हमारी आस्था का महापर्व, आस्था का जो है सबसे बड़ा केंद्र है राम मंदिर, वहाँ बनने जा रहा है। यही बदलाव है कि देख लीजिए कि आज हमारे बिहार में जो है युवा जो है बेरोजगार बेरोजगार होते जा रही है।
सर बात तो आप छप्पन।